नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है अर्शिद वेदी और मैं आपका स्वागत करता हूं 29 मार्च 2021 के डेली न्यूस एनलेसिस में यहां पर आज की सारी इंपोर्टेंट न्यूस मैं आपके साथ डिसकस करूँगा देखें बहुत जल्दी जल्दी में यह वीड वैसे तो अब तक मुझे जितनी भी न्यूस मिली हैं मैंने यहां पर कवर अप कर दी मैं लगबक सुबह 8-9 बज़े की लगबक की वीडियो बना रहा हूं दिन में आपको यह दो बज़े की वीडियो मिल जाएगी पहली जो न्यूस है वह है टार्गेट ऑफ डबलिंग फ ना करेंगे लेकिन नीदिया के मेंबर यह बोल रहा है कि भाई यह चीज़ डिपेंडेंट थी कि नए फार्म लॉस इंप्लिमेंट हो यह जो तीन फार्म हम लेके आया थे अगर यह इंप्लिमेंट होते तो तो हम लोग फार्मर्स के इंकम को 2022 तक डबल कर पाते तो अभी क के साथ बैट बैट के क्लास पाई क्लास डिसकुशन करिए बट फार्मर्स साफ साफ यह बोल रहे हैं कि वो सरकार के साथ इसके ओपर बातचीत नहीं करेंगे अभी तक आपको पता होना चाहिए कि जो फार्मर्स हैं वो दिल्ली की बाटर पर स्ट्राइक कर रहे हैं लग ब आउंड ऑफ टॉक्स हुई हैं अब तक सरकार के बीच में और फार्म यूनिस की बीच में आखरी बातचीत हुई थी 22 जनवरी को 22 जनवरी के बात से लेके अब तक कोई बातचीत इसलिए नहीं हुई है चोकि 26 जनवरी को आपको पता है रेपब्लिक टे वाले दिन ट्रैक नीदियाओ के जो मेंबर है अगरी कल्चर के उनने ये भी बोला है कि बाई सरकार ने फार्म लीडर्स को एक आपशन ये है कि सरकार इन लॉस को डिर्ड़ साल के लिए होल्ड पे डाल दे तो जब ये आफर दिया है तो ये फार्म यूni spectrum नहीं हो गैए एक ये पौइंट होगा दूसरा पौइंट अजाता है genetically modified crops का मिस्टर रमेश चंद का ये बोलना है कि देखें, जेनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप्स का इंप्लिमेंटिशन होना चाहिए, फील्ट राइस होने चाहिए, इसके उपर काफी सारे अलग-अलग व्यूपॉइंट्स हैं, अगर आप देखो, तो एक बॉडी है जिसका नाम है Alliance for Agri Innovation, ये एक Leading Agri Tech Industry Body है, इसने रिसेंटली एक रेटन लेटर लिखा केंद सरकार को और बहुत सारी सरकारों को, जिसके तो इसने बोला कि भाई ये जो BT ब्रिंजल है, जो कि एक जेनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप है, इसके फील्ट राइस को शुरू करिए, आप ये ज ऐसा बोला जाता है कि जो जेनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप हैं, ये खाने में सेफ नहीं है, इस हेल्थ को नुकसान पहुंच सकता है, और बहुत अलग-अलग प्रकार की बात है, जेनेटिकली मोडिफाइड क्रॉप्स, BT ब्रिंजल को 2010 में बैन कर दिया गया था, ऐसा कि पब्लिक हेल्थ और बायोडिवस्टी को नुकसान पहुंचा सकती है, अब ये अलाइंस फॉर अग्री इन्वेशन ने बोला है कि ये जो बैन किया गया था, ये गलत है, कम से कम BT ब्रिंजल की फील्ड इट्राइस तो शुरू करी है, ट्रायल तो शुरू करी है, तो नहीं न कहीं सरकार के लिए डिफीटिंग हो सकता है, इसलिए सरकार डायलमा में फसी है कि करें तो करें क्या, इसलिए यूनियन इन्वार्मेंट मिनिस्टर प्रकास चावा देकर सामने, राज सभा में एक रिटन रप्राइ में क्या बोला, कि देखिए, जेनेटिकली एक्सपर्ड अप्रेजल कमिटी, तो GEAC कमिटी, BT ब्रिंजल का या किसी भी और जेनेटिकली मॉडिफाइट क्रॉप्स के ट्रायल को इंप्लिमेंट करना है, नहीं करना है, इस पर डिसीजन तब तक नहीं लेगा, जब तक रिकमेंडेशन राजी की सरकार से या केंदर शा ले रही है, बहुत सोच समझ के ले रही है, और इसमें सरकार ने बोला है, कि भे अब हम राज्य और यूनियन टेरिटीज की रिकमेंडेशन का इंतजार करेंगे, और उसके रिकमेंडेशन के बाद ही जेनिटिक अक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी में कोई बात चीत होगी, और यह जो बात है न, यह Alliance for Agree Innovation वाली भी जानते हैं, इसलिए इन्हों ने केंदर सरकार के सासद राज जी की सरकारों को भी लेटर लिखाए, कि आप केंदर को कम से कम अपना रिकमेंडेशन दीजे, दाकि केंदर सरकार जल्दी से जल्दी कोई डिसिशन ले सके, फिर यहा इसलिए इसलिए बात हैं, जो पी डाटा सब्मिट किया गया है, किसी भी बाटी के साथ उसकी एकवरेशी को एकसे करना, submitted data की safety को assess करना field trials conduct कराने है नहीं कराने है इसके उपर final approval देना यह सब genetic engineering appraisal committee करती है तो GEAC को लेकि जो genetically modified crops का field trial कराना है की नहीं कराना है BT benjal का field trial कराना है की नहीं कराना है यह चीज particularly भी news में है और जो रमेश रंस आपने बोलाए कि भाई जब तक farm laws implement नहीं होगे तब तक farmers की 2022 तक income को double करना यह भी काफी मुश्किल है जनले इस पेपर 3 में transport and marketing of agriculture producing issues and related constraints में यह news आपको काम आएगे नेक्स डिस पे चलते है PM Modi invited for US hosted virtual climate summit यहाँ मेरा थोड़ा सा self promotion अगर अब तक आपने वीडियो को like नहीं किया है बिल्कुल कर दीजे बड़ी ही precary situation में मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ भाई तो वीडियो को like और share ज़रूर करो join button दबा सकते हो तो ज़रूर दबाओ मेरे चैनल हर्षिदिवेदी education की playlist section में जाएगे उस playlist section में आपको मेरे editorials की playlist मिल जाएगे current interface की playlist मिल जाएगे लक्षमे कान्त की politics playlist मिल जाएगे spectrum की modern history की playlist मिल जाएगे आपको रमेश सिंग की economics की playlist मिल जाएगे साथीस जंद्रा की media history की playlist मिल जाएगे environment and ecology की playlist भी है geography की भी है हाला कि geography के लिए मैं बोलूँगा कि जिक्स से ट्रास की NCIT बनाएगे 11 पर भी हूँ देरी देर सारी वीडियो से फ्लोड हो रही है तो जोईन में अबागे help कर सकते हैं तो करिए नहीं तो instagram पर follow कर लिजे वहाँ पर आप से regularly बात करने हैं कोशिश करता हूँ telegram को join कर लिजे इस particular lecture की पीडियों के लिए और मेरे सारे lectures की notification के लिए अभी recently President of United States जो बाइडन साहब ने 40 world leaders को invite किया है जिसमें हमारे प्रधान मंतिन जर्ण मोदी जी भी है किसले invite किया है एक US host करेगा virtual summit on climate को कब अपरेल 2021 में और इस climate summit में इस बारे में बातचीत की जाएगी कि क्यों climate problems के साथ deal करना इतना urgent है और climate problems के साथ अगर हम deal करते हैं तो उसके economic benefits किया क्या हो सकते हैं यह दो डे की climate summit होगी और it will be started on the occasion of earth day यह अर्थ डे कब पढ़ता है 22 अपरेल 2021 को यहाँ पर प्रेजिडेंट साथ यूएस के क्या future goals है when it comes to carbon emissions यह भी अनौंस करने वाले हैं तो यूएस carbon emissions को 2030 तक कितना कम करेंगा कितना target कर रहा है यह यह आवे जो वेड़ अनौंस करेंगे इस summit को नाशनली determined contribution भी कहा गया है Paris Accord के अंदर इस summit में नरेंदर मोदी जी के साथ साथ चाइनीज प्रेजिडेंट जी दिंपिंग और प्रेजिडेंट अफ रश्या व्लादिमिर पुतिन को भी इन्वाइट किया गया है ठीक है और नौंबर 2021 में Glasgow में जो United Nations climate change conference होने वाली ECUP 2026 उसमें की milestone की तरह काम करेगा यह particular आपका summit जो कि अभी अपरेल 2021 में जो वाइटन इसके लिडर्स को invite कर रहे हैं इन 44 वर्ड लीडर्स के अलावा कुछ business और leaders of civil will भी यहाँ पर्टिसिपेट कर सकते अब्जेक्टिव क्या है तो अब्जेक्टिव यही है कि भाई global temperature को limit करना है तो इस summit में बातचीत की जाएगी कि कैसे enhanced climate ambition से अच्छी नौकरियां पैदा की जा सकती है vulnerable countries की मदद की जा सकती है climate change impacts को adapt किया जा सकता है किसकी मदद से innovative technologies की मदद से United States 2030 तक अपने emissions को कम करने का ऐसा बोला जा रहा है कि ambitious target भी यहां पर issue करेगा जिसको बोला जागा US का new nationally determined contribution under the Paris Agreement जो कि Paris Agreement से Donald Trump walk out कर गया थे तो कहीं न कहीं US अपनी standing को maintain करने के लिए फिर से यहां पर join करेगा तो कुछ ना कुछ targets देखा और यह targets ambitions होने चाहिए ठीक है और कहीं न कहीं US यहां पर पहले एक organization था जिसको बोला था major economies forum on energy and climate Donald Trump के बाद major economies forum on energy and climate पे भी कुछ नहीं हुआ इसको भी यहां पर revive करने की बात की जा रही है ठीक है इस forum में 17 countries होंगी जो कि 80% of global emissions and GDP के लिए responsible general studies paper 2 में international relations important international institutions by later regional and global groupings में यह particular news आपको काम आएगे next news is 7th annual summit of nat health union ministry of health and family welfare डॉक्टर हर्श वर्दन ने address किया है 7th annual summit of nat health इसको address किया गया है virtual mode में 26th of March 2021 को इस summit में focus क्या था focus था Indian health system expansion in post-covid era यह पोस्ट-covid era में इंडिया के health system को कैसे expand किया जाएगा यहां पर summit को address करते हैं मिनिस्टर साथ मिनिस्टर साथ कौन है डॉक्टर हर्श वर्दन साथ यहां पर क्या पोल रहे हैं कि भाई देखिए health for all should be a top priority प्रेजेंट जो central government है जो भी राजी की सरकार है उनकी top priority पर होना चाहिए health for all और कहीं न कहीं अपनी सरकार के तारिफ करते हुए यहां पर डॉक्टर हर्श वर्दन साथ क्या पोल रहे हैं कि प्रेजेंट बीजेपी सरकार ने 2017 में इसी health for all principle को follow करते हुए नैशनल health policy को promulgate किया था ठीक है यहां पर जो नैशनल health for all और जो नैशनल health policy है इसका primary vision क्या है primary vision यह है कि देश में जितने भी लोग हैं उनको highest possible level of health और well-being provide किया जाए चाहे वो किसी भी एच क्रूप के हो और इसके लिए भाई preventive and promotive aspects of health universal access to good quality health care services इन सब पर ध्यान देना पड़ेगा और इसी के लिए सरकार ने अयुश्मन भारत scheme को भी launch किया था ताकि universal free access मिल सके primary health care का सब को ताकि उनकी health और well-being को promote किया जा सके बोल बच्चन टाइब की इन यूजर्स में कुछ खास है नहीं अब यहां पर बात की जारी union budget 2021 की देखिए union budget 2021 ने health पे बहुत focus दिया है ऐसा यहां पर सरकार बोली सरकार ने बोला है कि हमने 2021 में health को financial allocation दिया है 223,846 करून का 2020-21 के budget से देखोगर आप health के तो यह 137 परसंट जादा है और सरकार को यह target है कि केंदर सरकार 2025 तक GDP का 5.5% health में खतम करेगा और यहां भी केंदर सरकार राजी की सरकारों को बोल रहा है कि भाई यह आप अपनी GDP का कम से कम 8% health में खतम करो ठीके भाई फिर आगे बात की जाएं यहां पर एक और स्कीम की बात की जाएं प्रदान मंत्री आथ में निरबर स्वास्ती हो जना यह स्कीम कौन सी है तो देखें इस स्कीम वस लॉंच्ट विद एम ऑफ स्ट्रेंगिनिंग एंडिया में उनके चैलेंज के साथ टील करने के लिए हमारे हैं स्ट्रॉंग करने के लिए यह प्रदान मंत्री आथ निरबर स्वास्ती हो जना लेकर आई गई इसका काम क्या है इस बात को मॉनिटर किया जएगा कि बीमारिया कहां कैसे फैल रही है और उनको कैसे पहलने से रोका जा सकता है इसमें, स्कीम में, ट्रेनिंग और मेंटरिंग की बात होगी एडवान्स टीट्मेंट के लिए क्रिडिकल के लिए लॉग मनाएजाएंगे नौइ डिजिजिस कांट्रोल के लिए Network of Public Health Laboratories को strengthen किया जाएगा Emergency Response के Mechanism को यहाँ पर strong किया जाएगा तो इस तरीके की World Budget Lab की बात है बहुत अच्छी अच्छी जो कुछ ऐसे General Points है जिनको आप रटलो और Health की किसी भी चीज में लेकर दो General Studies Paper 2 में Issues Relating to Development and Management of Social Security Services Relating to Health Minutes आपको कामाएगी फिर बात करते हैं New Assessment by IOCN on African Health Plants देखिए जो Red List है जो की Release की जाती है International Union for Conservation of Nature के दोरा इसने यह बताया है कि अफरीका के वो हाती जो कि फॉरस्ट में रहते हैं और सवाना रीजन में रहते हैं अफरीका के समाना रीजन में और उसके जंगलों में जो हाती रह रहा है न उनको कही ना कई extension का threat हा रहा है वो जल्दी जल्दी जो उनकी आबादी है वो कम होती जारी है और इन हातीयों का शुकार बहुत होता है इस इलाके में तो यहां पर बहुत सारे conservationist का यह बोलना है यह जो हातीयों का शुकार हो रहा है यह जो हातीयों की poaching हो रही है इसको बहुत urgent basis पर बंद कराना ज़रूरी है यहां पर दो प्रकार के elephants की बात की जा रही है एक है समाना elephant वो endangered है उसके अलावा एक और smaller lighter forest elephant है वो critically endangered है तो दूँ elephant निकल के आ रहे है पहले समाना elephant जो की endangered है और दूसर smaller lighter forest elephant elephant जो की critically endangered है अभी बात यह है कि जो smaller lighter forest elephant है critically endangered वाला यह already extinct हो चुका है wild से इसकी population बचीए है बट human captivity बचीए है तो zoological parks में, zoos में आपको population मिल जाएगी smaller lighter forest elephant की बट wild से ही extinct हो चुका है पहले International Union for Conservation of Nature इन दोनों प्रकार की species of elephant को vulnerable बोलता था बात में genetic evidences के बारे साथ यह पता चला कि समाना elephant अलग है और यह जो smaller lighter forest elephant है यह अलग है ठीक है ना दोनों में differences निकल गया और बात ने बोला गया कि भाई यह दोनों अलग-अलग है एक नहीं है ठीक है अब यहाँ पे जो IUCN का data निकल के आया है उसने बोलाई कि अफरीका में जो समाना elephant की population है अलग-अलग habitats में पिछले 50 सालों में 60% से घटी है और forest elephants की जो अबादी है Central Africa में यह पत्रे 31 यर्स में 86% से गिरी है अभी के लिए इन दोनों elephants की जो combined population है वो 4,15,000 है तो यह दो केसे ज़्याद रखेगा किसी environmental conservation से related अगर आपको IUCN का रोल लिखना हो तो इस basic information को आपको उट कर सकता भी इस प्रकार की तो रोज बहुत सी information आती है और विसी बात आप इनको भूल भी जाओगे बट कहीं न कहीं इससे आपको IUCN के रोल के बारे में आइडिया लगता है ठीक है आप important क्या है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर य सवाना elephant की बात हो रही है पतलब सवाना के इलाके में रहने वाले जो elephant है वह कवांगो जांबेजी ट्रांस फंटियर कंसरविशन एरिया में बढ़ रहे हैं यह जो ग्रीन संग ट्रंग से यहां पर आपको एलाइका दिखाय जा रहा है यही है कवांगो जांबेजी ट्रां कंसरविशन एर रहा कितनी कंट्री से मां는 तक अंगोला जांबिया नंवीपिया लिदेगा यानद रखियेगा कि अब एक तरफ तॉपने देखा मिए फॉररेट है और साहना इलेफेंटा कोद जग जारी हैं 25 3 дв 10 बर rappers अबर देखा कुछ फ्रीक्तिंग इंप्ने श्राद सरकारे हैं वो इनकी पॉपलेशन को बढ़ाने के लिए प्रॉपर फूटफुल एफर्ट समार रहे हैं इन्वर्मेंट और बादेश्टिव इन्यूस काम आएगा वर्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट 2021 देखिए वर्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट डाटा फॉर बेटर लाइस अभी रिलीस हुई है और यहां पर क्या बोल रही है इस ट्रेमेंडियस पोटेंशन और रिस्क ऑफ चेंजिंग डाटा लैंड्सकेप फॉर पीपल लिविग इ यहां पी जो वर्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट है यह डाटा ऑफ बेटर लाइफ की बात कर रही है यहां पर डाटा पर बहुत फोकस किया जा रहा है अगर बात करो जाओ रिक्रमेंडेशन सफ रिपोर्ट तो न्यो शोशल कॉंट्रेक्ट फॉर डाटा इंक्रीज डाट तो रेलाइज वैल्यूज इक्विटी विल एक्सेस में भी डाटा को सेड़ा है प्रोटेक्ट फूपल फॉर्म डाटा मिस्यूज इंटीग्रेटेड नैशनल डाटा सिस्टम अब बोलोगी हर जगा डाटा डाटा आ रहा है इस वर्ड डेवलप्मेंट रिपोर्ट में तो करना है इनकी इलिजबिल्टी को कि प्रकार से डिसौट करना है इसके लिए सरकार कुछ परमेटरस तय非常 करती है और इन परमेटरस को डाटा की बेशवक्त मिलना चाहिए इसको डीनियों नहीं मिलना चाहिए तो वो भी प्रकार का डाटा है तो डाटा के यहां पर varied manifestation है डाटा मतलब information और world development report क्या बोल रही है यह वो लोग जो गरीब countries में रह रहे हैं या फिर precisely कह लिए वो लोग जो low income countries में रह रहे हैं उन low income countries में रहने वाले लोगों के लिए उनकी हालात को सही करने के लिए information development होना चाहिए मतलब data proper मतलब यहां पर data और information interchangeably use कर सकते हो word development report के बारे में बात करें तो यह publish करता है word bank कब से publish कर रहा है 1978 से publish कर रहा है बहुत important guide मानी गई है economic social and environmental state of the world के लिए इस report में new social contract for data की बात की जा रही है तो जो global south experts global south experts मतलब जो developing countries based experts हैं उनका यह बोलना है भाई कि civil society academia और जिदने भी बड़े-बड़े corporates हैं वो कहीं न कहीं जो भी data इखटा किया जा रहा है उसकी transparency को बढ़ाएं और कहीं न कहीं contribute करें इस बात भी धियान दें कि जो data है वो societal benefits के लिए इस्तमाल किया जा रहा है फिर क्या फोला जा रहा है वह लेविल ग्रॉप्स के benefit के उनकी data literacy को बढ़ाना जरूरी है और चितनी भी अलग अलग प्रकार के groups में society में उनकी equitable development के लिए डाटा बहुत जरूरी है इसलिए आप देखे लिखा हुआ equitable access में क्या है कि कुछ data public systems के द्वारा यानि सरकारी systems के द्वारा इखटा किया जाता है कुछ data private systems के द्वारा इखटा किया जाता है इन दोनों data को synchronize करना ठीक है ना अलग अलग targeting नहीं करना और कहीं ना कहीं data से overall एक welfare state को promote करना बिसिकली ऐसे बाते हैं पोले जा रहा है फिर data is misuse को माना किया गया है तो जो बड़ी-बड़ी companies होती है वो data को misuse करके लोगों के behavior को manipulate करती है यह गलत है आकसर कर data को misuse करके election के परिणामों को बदलने की कोशिश की जाती है वो गलत है और फिर बात की गई integrated national data systems यह क्या बोल रहा है experts further highlight difficulties for countries which are suffering from poverty, fragility and poor governance in designing high quality data systems तो वो देश जो गरीबी से गुजर रहा है poor governance से गुजर रहा है कहीं न कहीं उनमें इन parameters को सुधारने के लिए उनके data systems को गर high quality कर दिया जाय तो अच्छी हो जाएंगी इसके लिए आपको उनके physical और human capital में invest करना पड़ेगा और उसके physical और human capital को integrated national data systems के साथ जोड़ना पड़ेगा तो basically the world development report है यह improved data access की बात कर रहा है improved data dissemination की बात कर रहा है equitable sharing of benefits के respect में data को deploy करने की बात कर रहा है ठीक और data के यहां पर कितने variety manifestation है यह मैंने शुरू में आपको बताया था जैनल स्ट्रीज पेपर 2 में important international institutions और इनकी जो reports आती है उसके respect में उसके context में उसके आपको काम आएगे thank you for watching friends have a great day